हेलो नमस्कार, जय हिंद फ्रेंड्स। हम एनटीपीसी और ग्रुप डी को टारगेट करते हुए दस हज़ार शानदार प्रश्नों को कर रहे हैं, जिसका यह इकोनॉमिक सेक्शन है जो कि आपको डेली दस बजे मिलती है। शाम पाँच बजे आपको डेली हिस्ट्री का सेक्शन मिलता है और दोपहर एक बजे जो है वो आपको Railway के द्वारा आज तक जितने परीक्षाएं कराई गई है उसके प्रीवियस ईयर के सारे जनरल स्टडी और जीके के क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, बहुत ही शानदार और बहुत ही सिलेक्टेड प्रश्न है, एक भी प्रश्न को छोड़ने की गलती ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो को। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद में अगर घटाते हम लोग मूल्य ह्रास को, यानी कि जीडीपी में अगर हम लोग डिप्रेसिएशन को माइनस करते हैं तो हमें क्या वैल्यू मिलेगा। देखिए इस तरह के इकोनॉमिक्स के प्रश्न आज भी बहुत ही बेसिक स्तर के पूछे जाते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा और जो है टफ क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। जनरल कंपटीशन में इकोनॉमिक्स के सवाल हमेशा ईजी और एकदम बेसिक पूछे जाते हैं, बस आपको इकोनॉमिक्स का बेसिक पता होना चाहिए। तो जीडीपी में अगर डिप्रेसिएशन को आप अगर माइनस करेंगे तो आपको निवल राष्ट्रीय उत्पाद मिलेगा। क्या मिलेगा? निवल राष्ट्रीय उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी देश का निबल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि एनएनपी क्या होती है? तो देखिए किसी देश का निबल राष्ट्रीय उत्पाद क्या होता है? यह होता है आ, सकल घरेलू उत्पाद में मूल ह्रास को जो है घटा देते हैं जब, तो हमें क्या मिलता है? एनएनपी मिलता है। ठीक है, नेस नेट नेशनल प्रोडक्ट। ठीक है, क्या मिलता है? नेस नेट नेशनल प्रोडक्ट हमें कब मिलता है? जब हम जीडीपी में डिप्रेसिएशन को माइनस कर देते हैं। तो एनएनपी का फॉर्मूला आप जरूर याद रखिएगा, जीडीपी माइनस डिप्रेसिएशन। चलिए तीसरा प्रश्न देखिए क्या है कि आर्थिक विकास का सर्वोत्तम सूचकांक उपलब्ध कराया जाता है। तो आर्थिक विकास यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जो इंडिकेटर इंडेक्स जो सबसे सर्वोत्तम जो उपलब्ध कराया जाता है वह किसके द्वारा उपलब्ध कराया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रति वर्ष प्रति व्यक्ति वास्तविक आय के वृद्धि द्वारा। तो हर साल एक पर कैपिटा इनकम में किस तरीके की वृद्धि हुई है, इससे जो है हम आर्थिक जो है विकास को जो है मेज़र कर सकते हैं। तो आर्थिक विकास का सर्वोत्तम सूचकांक किससे उत्पन्न कर, उपलब्ध कराया जाता है? तो इसे उपलब्ध कराया जाता है प्रति वर्ष प्रति वर्ष प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्र में भारतीय मछुआरों द्वारा पकड़ी गई मछलियों में से किसकी जीडीपी का हिस्सा है? तो अगर अंतर्राष्ट्रीय समुद्री जो है क्षेत्र में अगर भारतीय मछुआरे जो है वो मछली पकड़ते हैं तो इसमें से किसकी जीडीपी का हिस्सा है, कौन सी जो है वो जीडीपी का हिस्सा बनेगी? तो भारत भारत में अगर कोई मछली पकड़ी जाती है तो वो जीडीपी का हिस्सा बनेगा, लेकिन भारत के बाहर अगर श्रीलंका, अगर इंडोनेशिया में कोई मछली पकड़ी जाती है तो वो भारत के जीडीपी में इंक्लूड नहीं होगा। जीडीपी का मतलब ही होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि ज्योग्राफिकल पूरे बाउंड्री के अंदर जितने भी प्रोडक्ट्स हुए हैं उसकी वैल्यू को ही कैलकुलेट करके हम क्या निकालते हैं, जीडीपी निकालते हैं। सो भारत में जो मछली पकड़ी जाएगी वो जीडीपी में इंक्लूड होगी, लेकिन श्रीलंका, इंडोनेशिया में पकड़ी जाने वाली मछली जो है हमारे जीडीपी में इंक्लूड नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सकल घरेलू उत्पाद इसका आ, मुद्रा मूल्य है। तो सकल घरेलू उत्पाद जो होता है उसका मुद्रा मूल्य क्या है? राइट आंसर है एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का, ठीक है, और जो वैल्यू होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? सकल घरेलू उत्पाद। यानी कि पूरे साल में जितने भी चीज़ों का मैन्युफैक्चरिंग हुआ है, प्रोडक्शन हुआ है, उसके फाइनल जो प्रोडक्ट्स बनते हैं उसके वैल्यू कैलकुलेट करके जब हम जोड़ते हैं तो हमें क्या मिलता है? सकल घरेलू उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय होती है, तो किसी भी राष्ट्र की जो है वो राष्ट्रीय आय क्या होती है? उत्पादन कार्यों का योगफल। क्या होती है? उत्पादन कार्यों का योगफल होती है किसी भी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय, यानी कि नेशनल इनकम। नेक्स्ट प्रश्न है कि व्यय विधि के माध्यम से जीएनपी की गणना में क्या शामिल नहीं किया जाता है? तो जो है व्यय यानी कि एक्सपेंडिचर मेथड से जीएनपी की जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो उसमें कौन से इंडिकेटर को शामिल नहीं किया जाता है? तो मूल्य ह्रास व्यय, ठीक है, मूल्य ह्रास व्यय को हम जो है इंक्लूड नहीं करते हैं जब हम जीएनपी को एक्सपेंडिचर मेथड से कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, यह परिभाषा किसने प्रस्तुत की थी? तो मुद्रा ही है, मुद्रा का निर्माण करती है, यह परिभाषा किसके द्वारा पेश की गई थी? या क्रोमर के द्वारा पेश की गई थी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया एसएससी में, क्रोमर के द्वारा यह स्टेटमेंट दी गई थी कि मुद्रा खुद मुद्रा का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आ, ग्रेशम का नियम, ग्रेशम का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? देखिए ग्रेशम का जो नियम है वह मुद्रा के प्रचलन से संबंधित है। किससे संबंधित है? मुद्रा के प्रचलन से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि हवाला क्या है? हवाला आपने बहुत बार न्यूज में सुना होगा, हवाला, हवाला ट्रेडिंग। हवाला होता क्या है? एक्चुअली हवाला का मतलब होता है विदेशी मुद्रा का अवैध कारोबार, ठीक है, फॉरेन करेंसी का जो है इलीगल ट्रेड जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं? हवाला, हवाला ट्रेड। बहुत से बड़े-बड़े फिल्म सितारे भी इसमें जुड़े थे, उनका नाम आया था हवाला ट्रेड में। तो हवाला क्या होता है? विदेशी मुद्रा का अवैध कारोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्ड करेंसी, एक सॉफ्ट करेंसी होती है, एक हार्ड करेंसी। तो हार्ड करेंसी से क्या तात्पर्य है? देखिए हार्ड करेंसी वो मुद्रा होती है जिसकी आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम हो, ठीक है। तो हार्ड करेंसी किसे कहते हैं? वैसे मुद्रा यानी कि वैसे करेंसी को कहेंगे जिसकी आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम हो। आपूर्ति कम होती है मांग के अपेक्षा, डिमांड के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सॉफ्ट करेंसी से क्या होता है। जैसे अभी हार्ड देखा हमने, तो सॉफ्ट करेंसी क्या होती है? सॉफ्ट करेंसी क्या होती है? ये वो मुद्रा होती है जिसकी आपूर्ति मांग की अपेक्षा अधिक हो, ठीक है। यहाँ पे आपूर्ति अधिक है, मांग कम है, वहाँ पे मांग अधिक था, आपूर्ति कम थी। तो ये दोनों के डेफिनेशन आप जरूर याद रखेंगे, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि किन देशों की मुद्रा प्रायः हार्ड करेंसी होती है।
तो कैसे देशों में जो है मुद्रा जो है यानी कि करेंसी का जो टाइप होता है वो हार्ड करेंसी टाइप होती है। तो राइट आंसर है विकसित, यानी कि जो भी डेवलप्ड कंट्री है वहाँ की मुद्रा कैसी होती है, वहाँ की मुद्रा हार्ड करेंसी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की विधि ग्राह्य मुद्रा क्या है? तो भारत की विधि ग्राह्य मुद्रा क्या है? तो हमारी, आपको पता है हमारी मुद्रा को क्या कहते हैं, रुपया कहते हैं। क्या कहते हैं? रुपया कहते हैं। आपके लिए क्वेश्चन है कि पाउंड, पाउंड स्टर्लिंग किस देश की मुद्रा है, इसका कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ यूरो किस देश की मुद्रा है, डॉलर तो पता है आपको, तो यूरो और पाउंड स्टर्लिंग किस देश की मुद्रा है, प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहते हैं? तो सरकार जब भी पुरानी मुद्रा यानी कि ओल्ड करेंसी को जो है खत्म कर देती है और नई मुद्रा को चलाना शुरू करती है, इसे क्या कहते हैं? इसे विमुद्रीकरण करते हैं, डीमोनेटाइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? डीमोनेटाइजेशन। जैसे भारत में 500 के नोट को जो है बंद कर दिया गया था, उसके बाद 2000 के नए नोटों को रिलीज़ किया गया था, तो वो जो बंद किया गया उसे हम लोग क्या कहते हैं? नया नोट चलाना, डीमोनेटाइजेशन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाजार के नियम के प्रस्तुतकर्ता कौन थे? देखिए बाजार के नियम को जो है किसके द्वारा दिया गया था? यह जेबीसी के द्वारा दिया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा, ये जेबीसी का पूरा नाम क्या था? जेबीसी का पूरा नाम था Jean G J J sorry J E A N Jean Baptiste B A P T I S T E Baptiste S A Y Say, Jean Baptiste Say, J B C. इन्होंने बाजार के नियम को प्रस्तुत किया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह अवस्था जिसमें मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमतें बढ़ जाती है, क्या कहते हैं? ये सारे एनसीईआरटी के बेसिक इकोनॉमिक्स हैं। सवाल इकोनॉमिक्स के आज भी एकदम बेसिक आते हैं, एकदम बेसिक से, एकदम टफ क्वेश्चंस इकोनॉमिक्स में आपको कभी भी नहीं पूछा जाएगा। आप चाहे तो प्रीवियस ईयर के कोई भी पेपर उठा के देख सकते हैं। तो देखिए, वह अवस्था जिसमें मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमत बढ़ जाती है, क्या कहलाती है? इसे हम कहते हैं मुद्रा स्फीति। क्या कहते हैं? मुद्रा स्फीति यानी कि इन्फ्लेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुद्रास्फीति से बाजार की वस्तुएं, तो मुद्रास्फीति यानी कि जब इन्फ्लेशन होती है तो उस समय वस्तुएं क्या होती है बाजार की, तो बाजार की वस्तुएं महंगी हो जाती है। क्या हो जाती है? महंगी हो जाती है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से में वह वर्ग कौन है जिसको मुद्रास्फीति के कारण सबसे अधिक हानि होती है? तो मुद्रास्फीति के कारण सबसे अधिक हानि किसे होती है? देनदार को। किसे होती है? देनदार को सबसे अधिक हानि होती है इन्फ्लेशन के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुद्रास्फीति से लाभान्वित लाभान्वित कौन होता है? तो <clears throat> जो है मुद्रास्फीति से किसे बेनिफिट होता है? मुद्रास्फीति का जो है बेनिफिट जो ऋणी यानी कि जो लोन प्रोवाइड करते हैं उसे जो है बहुत होता है। ठीक है, याद रखेंगे इन्फ्लेशन जब भी देश में आता है तो उस समय जो लोन प्रोवाइड करते हैं उन्हें बहुत बेनिफिट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन की उच्च दर और बेरोजगारी की उच्च दर की एक साथ उपस्थिति को क्या कहते हैं? यानी कि जब इन्फ्लेशन जो है यानी कि मुद्रास्फीति पूरे पीक पर हो, बहुत हाई हो, उसी समय बेरोजगारी भी बिल्कुल हाई हो, वैसे स्थिति को हम क्या कहते हैं? वैसे स्थिति को स्टैगफ्लेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टैगफ्लेशन, याद रखिएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रास्फीति को इनमें से किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो जब देश में इन्फ्लेशन होता है, देश में जो चीज़ें बहुत महंगी हो जाती है, तो उसे जो है किस प्रकार से रोका जा सकता है? तो देखिए इन्फ्लेशन को रोकने का है तरीका कि बजट, जो बजट का बजट शुरू किया जाए, यानी कि बचाया जाए रुपए को, प्रत्यक्ष कराधान में वृद्धि किया जाए और साथ ही साथ जो सरकारी एक्सपेंडिचर होता है उसमें कुछ कटौती की जाए। तो ये तीनों मेथड से जो है हम मुद्रास्फीति को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में मुद्रास्फीति मापी जाती है। तो भारत में मुद्रास्फीति कैसे मापी जाती है? तो भारत में मुद्रास्फीति थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा मापी जाती है। किसके द्वारा? थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था? तो भारत में सबसे पहली बार पत्र मुद्रा का चलन सबसे पहले शुरू हुआ था 1806 ईस्वी में। जरूर याद रखिएगा, पत्र मुद्रा का चलन सबसे पहले 1806 ईस्वी में अंग्रेजों के शासनकाल में शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की विदेशी मुद्रा का सर्वाधिक भाग खर्च होता है। तो भारत की जो विदेशी मुद्रा होता है यानी कि फॉरेन करेंसी होता है, उसका मैक्सिमम पार्ट को हम किस चीज़ में एक्सपेंड करते, स्पेंड करते हैं? तो पेट्रोलियम के आयात पर, यानी कि पेट्रोलियम जो हम खरीदते हैं और जो एनर्जी के लिए देश के इंडस्ट्रीज़ को चलाने के लिए पेट्रोलियम एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, उसे खरीदने के लिए हम जो है फॉरेन करेंसी अपना सबसे ज़्यादा खर्च करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवमूल्यन का उद्देश्य होता है। तो अवमूल्यन का क्या उद्देश्य होता है? अवमूल्यन का उद्देश्य होता है निर्यात को प्रोत्साहित करना। क्या होता है? निर्यात को प्रोत्साहित करना, यानी कि जो है एक्सपोर्ट को जो है उसको इंकरेज करना ही क्या होता है? अवमूल्यन। नेक्स्ट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अब तक भारतीय रुपए का कितनी बार अवमूल्यन किया जा चुका है? तो अब तक भारत में कुल 3 बार अवमूल्यन भारतीय रुपए का किया जा चुका है। सर्वप्रथम कब ये अवमूल्यन किया गया था भारतीय रुपए का? तो सर्वप्रथम भारतीय रुपए का अवमूल्यन किया गया था कब? तो यह किया गया था 1949 में, 1949 में। इस क्वेश्चन है कि भारत में किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? तो बैंकों के बैंक के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, R B I, Reserve Bank of India को बैंकों का बैंक कहा जाता है, क्योंकि भारत के सभी बैंकों को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आरबीआई ही रेगुलेट करती है। तो फ्रेंड्स ये लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस वीडियो का कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। आरबीआई कब अस्तित्व में आया, इसका आंसर आप हमें प्लीज़ कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ वीडियो कैसा लगा ये भी हमें बताएं। और दोपहर के 1 बजे जो है प्रीवियस ईयर का सीरीज चला जाता है, शाम में 5 बजे हिस्ट्री का सीरीज चला जाता है। पूरे 10,000 क्वेश्चन को हम कवर कर रहे हैं, वीडियो को देखना ना भूलें। एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है आपके सहूलियत के लिए, चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सारे वीडियोस आपको एक ही प्लेस पे मिल जाएंगे। 5 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दी जा चुकी है। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।